हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ bholi और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। आज हम एक ही डो से दो अलग अलग तरह की नमकीन बना करके तैयार करने वाले हैं। तो एक है ये सिंपल सी नमकीन जो बहुत ही खस्ता एकदम कुरकुरी सी बनी है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। और एक है ये masala काजू, ये भी बहुत ही चटपटी फ्लेवर की बनी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मैदा लिया है और एक टेबल स्पून यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है। इसे इस तरह से क्रश करके डालेंगे हाथ से। अजवाइन डालने से मैदा पचाने में बहुत ही आसानी होती है। और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने नमक डाला है। तो नमक अभी हम थोड़ा कम ही डालेंगे इसमें। अब इसे एक बार हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने आधा कटोरी बटर लिया है और इसे पिघला लिया है। इसे भी हाथ से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप बटर नहीं डालना चाहते या किसी भी कारण से आपको बटर नहीं डालना है तो आप यहाँ पर तेल या घी का भी यूज़ कर सकते हैं। जो वनस्पति घी होती है ना, वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं पिघला करके। और ये देखिए, मोन इतना होना चाहिए कि एकदम इस तरह से जब हम बांधें तो ये आसानी से बंध जा रही है, देखिए। और थोड़ा गीला गीला सा भी नज़र आ रहा है ना, तो बस इतना ही रखना है हमें। मोवन इसमें बहुत अच्छे से डालना है, तभी ये एकदम खस्ता और कुरकुरी बनेगी। तो जितना अच्छा आप मोवन डालेंगे उतनी अच्छी आपकी जो ये नमकीन है वो बनेगी। तब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हमें अच्छे से गूँथ लेना है। तो थोड़ा टाइट ही रखा है मैंने इसे आटे को। और ये देखिए इतना टाइट है ये अभी। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे हम। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इसमें से मैंने थोड़ा सा पार्ट लिया है। अब इसकी एक बड़ी सी रोटी के जैसी बेल करके हमें तैयार करना है। थोड़ा मोटा ही रखेंगे हम इसे। और ये देखिए इतना मोटा है ये। अब हम इस तरह का कोई भी एक ढक्कन ले लेंगे। ढक्कन तो सभी के घर में आसानी से मिल ही जाती है, किसी भी डिब्बे की ये ढक्कन आप ले लीजिए। अब इस तरह से एक किनारे से हम इसे काटते हुए, तो ये देखिए एकदम काजू के जैसी इसकी शेप में आ गई है। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है ये। हमें किसी भी सांचे की ज़रूरत नहीं है इसे बनाने के लिए। कोई भी ढक्कन होगा छोटा मोटा आप इसे ले लीजिए, या आपके घर में कुकी कटर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं।
अब ये देखिए, एक सीधे लाइन से हम इसे काटते जाएँगे, उसी तरह फिर दूसरा लाइन चालू करेंगे काटते हुए। अब इसी तरह से हम सारे नमकीन तैयार कर लेंगे। तो इसे एक और डिज़ाइन में बना रही हूँ मैं, दो अलग अलग शेप में हमें बनाना है। इसके लिए मैंने फिर से मैदा ले लिया है। अब इसे फिर से रोटी के जैसे बेल लेना है हमें। और ये जो नमकीन मैं बना रही हूँ ना, ये भी थोड़ी मोटी रखनी है इसे। तो ये देख लीजिए, इतना मोटा रखना है हमें। अब एकदम पतली पतली सी इसकी स्टिक बना करके तैयार करनी है। तो देखिए, इतनी पतली पतली आप काट करके तैयार कीजिए इसे। और ये जो साइड की है ना, उसे हमें काटने की और ज़रूरत नहीं है, इतना ही लंबा हम ले लेंगे इसे। और ये दोनों किनारे से हम साइड का हिस्सा निकाल देंगे, इसे हम कट नहीं करेंगे। और और ये जो बीच की बची हुई है ना, उसे हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा लंबा लग रहा है तो आप इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लीजिए, लेकिन हम इसे थोड़ा लंबा ही बना रहे हैं आज। और मोटाई देखिए इसकी, इतनी मोटी है ये, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है हमें इसे। तो लीजिए, ये भी तैयार हो चुकी है। यहाँ तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है तेल गरम होने के लिए। जैसे ही तेल हमारा हल्का सा गर्म हो जाए, इसमें हम सारी नमकीन डाल देंगे। तो देखिए, तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। तो अभी ये एक में चिपकी हुई है ना, वो सारी जैसे जैसे तलते जाएगी वो सारी अलग होती जाएगी। तो आप टेंशन मत लीजिए, चिपकी हुई है उसका। जैसे ही ये थोड़ा सा सीख जाए, हम इसमें चम्मच चला देंगे। और ये देखिए, सारी अलग अलग हो गई है। अब हम फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक तल लेंगे। एकदम ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है इसे। थोड़ी थोड़ी देर में आप इसमें चम्मच चलाते रहिए और इसे अलट पलट दीजिए ताकि सभी तरफ से ये अच्छे गोल्डन कलर आने तक सिक जाए। और ये देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है, हल्का सा गोल्डन कलर का हो गया है ये। अब हम इसे निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा लाल नहीं करना है और हमें। और इसे और इसे तलने में लगभग 10 से 15 मिनट का समय लगा है मुझे। तो ये वाली नमकीन हम निकाल लेंगे सारी। अब इसी में ये जो काजू वाला हमने बना करके रखा है उसे भी तल लेंगे। तो इसे तलते समय भी आप फ्लेम का ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं तलना है इसे, और तेल बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो आप आंच को कंट्रोल में रखिए। जैसे ही हमें लगे कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है तो हम फ्लेम को कम कर देंगे, और जैसे ही तेल थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम फिर से फ्लेम को मीडियम या हाई कर लेंगे। तो आप ध्यान में रखते हुए आप इसे तल लीजिए अच्छे से क्रिस्पी होने तक। और ये देखिए, ये वाली नमकीन भी तैयार है तल करके। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच काला नमक है, तो आप स्वाद अनुसार डालिए इसे, इसलिए हमने इसमें नमक पहले थोड़ा कम डाला था। एक चम्मच चाट मसाला है, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर है, एक चम्मच आमचूर का पाउडर है। और आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि बच्चे भी खाते हैं और उन्हें पसंद नहीं आता मिर्च का फ्लेवर। तो देखिए एकदम चटपटी सी हमारी मसाला काजू बन करके तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। और ये देखिए ये वाली नमकीन भी बहुत ही क्रिस्पी बनी है। तो एक ही डोसे बनाया है तो दोनों इसी तरह से बनी है, एकदम क्रिस्पी है। देखिए एकदम भुरभुरी सी। तो I hope आपको आज की recipe अच्छी लगी होगी। अगर video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।